हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका स्टडी हैक चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी vocab की सीरीज चल रही है, जिसमें हम बात करते हैं vocab की एकदम बेसिक लेवल से, जिन्हें अगर कुछ नहीं भी आता होगा vocab में वो भी सीख सकते हैं बड़ी ही आसानी से। तो जैसा कि आप Mnemonics टेक्निक के बारे में जानते होंगे, ठीक है, तो मैं इसमें नया करता क्या हूँ, मैं इसमें Mnemonics टेक्निक्स के साथ साथ पिक्चर टेक्निक भी यूज करता हूँ, जिसमें मैं पिक्चर रखता हूँ उससे रिलेटेड। तो और जिनके Mnemonics और पिक्चर पॉसिबल नहीं होता उनको मैं स्टोरी या फिर किसी इंसिडेंट के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, ताकि चीज़ें आपको exam में क्लियर रहे, ठीक है, ज़्यादा दिन तक याद रहे, ठीक है। और इसमें सिर्फ हम vocab ही डिस्कस नहीं करते, english के इंपॉर्टेंट रूल्स भी डिस्कस करते हैं जो कि आपके exam के लिए बहुत बेनिफिशियल है। और इसमें हम प्रैक्टिस के लिए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी करते हैं। और हमारा ये क्लास डेली 5 पी एम पे होता है और हार्डली ये 25 से 30 मिनट की क्लास होती है, ठीक है। अभी तक हम लोगों ने सक्सेसफुली 23 एपिसोड कर रखा और आज हमारा ट्वेंटी फोर्थ एपिसोड है। आप यूं बोल सकते हो कि 24वां क्लास है, ठीक है। तो चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं अपना क्लास और जानते हैं कि आज का पहला वर्ड क्या है vocab का। तो आज का जो हमारा पहला वर्ड है वो है बेयरफेट। बेयरफेट मतलब क्या होता है, वंचित, ठीक है। बेयरफेट मतलब वंचित, ठीक है। Deprived, cut off from, lacking, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है। आप इसको याद कैसे करोगे, तो आपको मूवी ध्यान में रखना है। तारे जमीन पर मूवी में आपने इस लड़के को देखा होगा, ठीक है, जिसको माँ का प्यार नहीं मिल पाता, ठीक है, तो वो क्या होता है, वंचित रह जाता है उन चीज से, अभाव होता है, वंचित बोल सकते हो, अभाव बोल सकते हो उन चीज का। तो आप इसको ध्यान में रखोगे तो आपको चीजें आराम से क्लियर हो जाएगी, ठीक है। आप इस फिगर को याद रखना। Antonyms इसके क्या हो जाएंगे, इनरिच मतलब क्या होता है, संपन्न, जिसे सब कुछ मिला हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है बीविच्ड, ठीक है। बीविच्ड मतलब होता है मोहित, ठीक है। कैप्टिवेट, फैसिनेट, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है। विच मतलब आपको पता ही होगा, चुड़ैल होती है। तो चुड़ैल क्या करती है, किसी भी जो मर्द हो या फिर कोई बच्चा हो तो उसको क्या करती है, अपनी तरफ आकर्षित करती है, ठीक है, तो मोहित करती है। तो बी विच मतलब कि चुड़ैल के जैसे, ठीक है। बी विच मतलब तुम चुड़ैल के जैसे क्या कर रहे हो, मुझे अट्रैक्ट कर रहे हो, मोहित कर रहे हो, मुझे फैसिनेट कर रहे हो, ठीक है। तो ये आप ऐसे याद कर सकते हो। बी विच, विच मतलब आपको याद रखना चुड़ैल, बी विच मतलब चुड़ैल के जैसे हो, मतलब क्या कर रहे हो, मुझे अट्रैक्ट कर रहे हो, कैप्टिवेट, फैसिनेट कर रहे हो, ठीक है। आप इस पिक्चर को देख लो कैसे ये इसको अपनी तरफ आकर्षित कर रही है। तो Antonyms क्या हो जाएंगे इसके, रिपेल। रिपेल मतलब कहता है दूर हटना, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जो हमारा वर्ड है वो है बाइफर्केटेड, ठीक है। बाई मतलब क्या होता है, टू, ठीक है। मैं आपको ये पिछले क्लासेस में बता चुका हूँ, बाई का मतलब होता है टू, ठीक है। जहाँ पे हमने पढ़ा था ना एम्बीडेक्स्ट्रस, वहां पे भी बाई आ रहा था, ठीक है। तो बाइफर्केटेड मतलब होता है दो शाखाओं में बटना, divided into two, forked, branch, diverge. आपने फॉर्क देखा होगा, बहुत सारी शाखाएं होती है उसमें, ब्रांच में बटा हुआ रहता है, ठीक है। आपने फॉर्क वाले चम्मच भी देखे होंगे कि ऐसे ऐसे उसमें रहते हैं, ठीक है।
तो बटे हुए रहते हैं। और इसके एंटोनिम्स की बात कर लो, हो जाएगा कंबाइन, यूनाइट। आपको एक ही पिक में इसके सिनोनिम्स भी दिख रहे हैं, ठीक है, बाइफर्केटेड भी दिख रहा है और इसके एंटोनिम्स भी दिख रहे हैं। अगर आप ऐसे सीधे चले जाओ इस रास्ते से, तो एक यहाँ पे बट रहा है, एक यहाँ पे बट रहा है, रास्ते दो पार्ट में डिवाइड हो रहे हैं, तो इसको आगे जो ये है इसको बोलेंगे बाइफर्केटेड, ठीक है। और जो बंदा इधर से आ रहा होगा और इधर से आ रहा होगा तो उसके लिए क्या होगा, दोनों रास्ते मिल जाएंगे, तो उसके लिए ये चीज हो जाएगा यूनाइट, ठीक है। तो आप देख पा रहे होंगे एक ही पिक में आपको दोनों चीज क्लियर हो गई आसानी से। अगर आप हाईवेज वगैरह पे ट्रेवल करते हो तो आपको ये साइन जरूर सिंबल देखने को मिलता है, जहाँ पे दो रास्ते हो जाते हैं, ठीक है, एक रास्ते के दो रास्ते हो जाते हैं, दो शाखाओं में बट जाते हैं। तो चलिए आई होप आपको ये चीज़ समझ आ गई होगी, क्लियर हो गया होगा। तो आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट वर्ड है बाइंड। इस वर्ड से आप लोग बहुत फैमिलियर हो गए, बहुत ईजी वर्ड है। इसको बोलते हैं unite, tie up, bandage, attach, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है। अगर आपके पास बहुत सारा आपको बोले कोई की लकड़ी जमा करो तो आप उसको लाओ जमा करके, तो क्या करते हो, उसको एक साथ बांध देते हो ताकि वो इधर उधर ना जाए, ठीक है, तो उसी को बोलते हैं बाइंड। और इसके एंटोनिम्स की बात कर ले तो हो जाएगा अनफास्टेन, अनटाई, फ्री, मतलब जिसको आजाद कर दो, अनटाई कर दो। अभी आप टाई अप किए थे, अब उसको अनटाई कर दो, खोल दो रस्सी को, तो सारा चीज बिखर जाएगा, फ्री हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। आई होप आप लोगों को समझ आ गया होगा, ये सब चीजें बहुत आसान है। तो नेक्स्ट वर्ड है ब्लैबर। ब्लैबर मतलब क्या होता है, गप्पी, जो बकबक करते रहता है, ठीक है, नॉनसेंस, चैटर, ब्लैब, ये सब इसको बोल सकते हैं। आप देख पा रहे होंगे यहाँ इमेज से ब्ला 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 ब्ला, जो बहुत ज्यादा बोलते हैं, ठीक है, बहुत सारे लोग होते हैं जो बहुत ज्यादा बोलते हैं, ठीक है। इसके लिए मैंने आपको ओ डब्ल्यू एस भी बता रखा है, तो आप कमेंट में इसको जरूर लिखना कि इसका ओ डब्ल्यू एस क्या है, ठीक है, जो बहुत ज्यादा बोलता है। तो एंटोनिम्स मतलब हो जाए कंसील, हाइड, जो ज्यादा बात नहीं करता, अपने आप में रहता, छुपा के रखता है चीजों को, ठीक है, बार बार गप्पे नहीं मारता रहता, उसी को बोलते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट, जैसा आपको पता ओ डब्ल्यू एस का सेशन होता है, तो आज का जो ओ डब्ल्यू एस है वो है ऑडिबल, ठीक है, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन। तो ऑडिबल मतलब होता है श्रवण योग, मतलब सुनने योग्य, जो कि सुनाई दे, ठीक है, that can be heard clearly, जो साफ साफ आपको सुनाई दे, ठीक है। तो जब आप हेडफोन लगाते हो, ठीक है, ईयरफोन हेडफोन लगाते हो, तो आपको चीजें, गाने जो होते हैं बहुत साफ साफ सुनाई देते हैं, ठीक है, तो इसलिए बोलते हैं इसको ऑडिबल, ठीक है। आप यहाँ पे देखो, अगर फर्स्ट बेंच पे बैठोगे आप फर्स्ट रो में, तो आपको चीजें बहुत ही क्लियरली सुनाई देगी, तो ऑडिबल होगी। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। और यही मैंने कल आपको होमवर्क दिया था, ठीक है, बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया है, मैं इंक्लूड नहीं कर पाया आज किसी कारणवश, तो चलिए आप लोगों ने इंक्लूड, आप लोगों ने आंसर कर दिया, ये बहुत ही अच्छी बात है। तो one who makes an official examination of accounts, उसको बोलते हैं ऑडिटर, ठीक है, लेखा परीक्षक, ठीक है, ऑडिटर होता है, ठीक है, इसके जॉब्स भी आते हैं, ठीक है, अगर आप ssc की तैयारी कर रहे हो तो ऑडिटर के भी जॉब्स आते हैं। तो ये चीज़ आपको आसानी से आप लोगों ने इसको देखा भी होगा, पढ़ा भी होगा वर्ड को, तो आपके लिए बहुत ही फैमिलियर होगा। और गवर्नमेंट जॉब की प्रैक्टिस कर रहे हो तो ये सब शब्द आपको आने चाहिए। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है ऑडिटोरियम। ऑडिटोरियम मतलब सभागार। आपने स्कूल कॉलेज में देखा होगा, ऑडिटोरियम में बहुत बार गए होंगे। जब भी कोई फंक्शन होता है, डांस प्रोग्राम कुछ भी हो, तो आप ऑडिटोरियम में जरूर जाते हो, ठीक है। और building where an audience seat, ठीक, ऐसा बिल्डिंग जहाँ पे ऑडियंस बैठती है उसी को बोलते हैं ऑडिटोरियम, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है ऑथेंटिक। ऑथेंटिक मतलब क्या होता है? प्रमाणित, जो चीज रियल हो, ठीक है, ठीक है, फेक नहीं हो, ऑथेंटिक उसी को बोलते हैं, प्रामाणिक। मेड और डन इन ट्रेडिशनल और ओरिजिनल वे, ठीक है, जैसा है वैसा ही होगा, ट्रेडिशनल या ओरिजिनल वे में होता है उसी को बोलते हैं ऑथेंटिक, ठीक है। समथिंग दैट इज जेन्युइन, जो चीज जेन्युइन हो उसी को ऑथेंटिक बोलते हैं, ठीक है। सिनोनिम्स का क्या हो जाएगा? जेन्युइन हो जाएगा। आप लोगों ने ये सब बहुत बार पढ़ा होगा तो आपको ये चीज क्लियर होगी। मुझे नहीं लगता कि किसी को इससे, इस वर्ड को जानकारी नहीं होगी इस वर्ड की, आप लोग सभी इसको जानते होंगे, इस वर्ड से फैमिलियर होंगे। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है ऑटोबायोग्राफी। ऑटोबायोग्राफी मतलब क्या होता है? आत्मकथा, ठीक है। An account of person's life written by himself, ठीक है। जो अपनी जीवनी खुद लिखता है उसी को बोलते हो ऑटोबायोग्राफी। जो अपनी जीवनी लिखोगे उसी को ऑटोबायोग्राफी बोलेंगे, मतलब क्या? आत्मकथा, आपने खुद से अपनी कथा लिखी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको जैसा पता है कि इडियम एंड फ्रेजेस के सेशन आते हैं, तो आज का जो इडियम है, फर्स्ट इडियम है, वो है ऑल इन, मतलब क्या होता है? पूरी तरह थका हुआ, ठीक है। In bad spot, exhausted, worn out, spent, ये सब होते हैं इसका मतलब, ठीक है। ऑल इन का मतलब ही होता है बैड सिचुएशन, जब आप पूरी तरह थके होंगे या फिर आप बुरी सिचुएशन में होंगे, ठीक है, आपका सब कुछ दाव पे लगा हो। अगर आप गैम्बलिंग करते हो तो क्या होता है कि आप जब जीतने लगते हो तो क्या करते हो, सारे दाव लगा देते हो, बोलते हो ऑल इन, ठीक है। तो क्या होता है जब सारी चीजें लगाते हो तो दो कारण से लगा सकते हो, या तो आप पूरी तरह थक गए होगे, खेल खेल के थक गए होगे, अब नहीं चाहते कि आगे खेले, तो बोलते हो ऑल इन, ठीक है, या फिर आप बहुत ही बुरी स्थिति में होते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है all in a day's work, ठीक है, रोजमर्रा का काम जो होता है उसी को बोलते हैं, part of person typical work, ठीक है, हर दिन का जो कार्य होता है उसी को बोलते हैं ऑल इन डेज वर्क। दिन में जो काम करते हैं तो रोजमर्रा का काम करते हैं, तो अब इसी में से रखना ऑल इन डेज वर्क से याद रखना माँ को, ठीक है। माँ जो हमारी होती है वो रोजमर्रा का काम डेली करती है बिना थके, ठीक है, ना कोई छुट्टी लेती है, ना बीमारी हो, कुछ भी हो, वो डेली काम करती है, बीमार भी हो फिर भी अपना काम डेली करती है। तो आप इस चीज़ से आप याद रखना, आपको चीज़ें क्लियर रहेगी।
चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है ऑल मून साइन, मतलब क्या होता है, दिखावटी, ठीक है, फार फ्रॉम रियलिटी, कॉन्कोटेड, ठीक है, नॉनसेंस, ठीक है, ऑल मून साइन। तो आप जैसा पता होगा मून रिफ्लेक्ट करता है लाइट को, ठीक है, खुद उसकी कोई चमक नहीं होती है, मतलब दिखावा करता है कि ऐसा चमकीला बनता है कि उसकी अपनी चमक, लेकिन होती नहीं है। तो वही बोला जाता है ऑल मून साइन दिखावटी के लिए, फार फ्रॉम रियलिटी, जो वास्तविकता से बहुत दूर हो, ठीक है, नॉनसेंस हो, जिसका कोई सेंस ही ना हो। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है all our might and main, मतलब क्या होता है, फुल फोर्स, एड़ी चोटी जोर लगाना, पूरी ताकत से काम करते हैं, all our might and main, ठीक है, अपनी जो भी ताकत होती है सारा झोंक देते हैं किसी काम में, ठीक है, तो उसी को बोलते हैं all our might and main, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे इस बंदे को टग ऑफ वार के लिए पूरी ताकत झोंक रहा है कि ताकि ये जीत पाए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जो है वो है all over hell's half acre, मतलब सभी जगह, ठीक है, आप हर जगह कर रहे हो, हेल तक पहुंच गए, हेल मतलब क्या होता है, नर्क, ठीक है, मतलब आपने सभी जगह, सभी जगह होता है, एवरीवेयर, ठीक है, all over hell's half acre मतलब एवरीवेयर। आप कोई काम कर रहे हो, ठीक है, अगर हर जगह आप जाके फैला रहे हो, अपना बिजनेस है उसको अगर हर जगह फैला दिए तो आप बोल सकते हो all over hell's half acre, ठीक है, कि मेरा business all over hell's half acre है, मतलब हर जगह है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है, अगर आप हमारे क्लास के साथ जुड़े होंगे तो कि एक पेंडोरा बॉक्स होता है जिसको हम ओपन करते हैं तो उसमें से कुछ निकलता है। अगर आप जुड़े होंगे पहले से तो आपको पता होगा क्या निकलता है। अगर आप न्यू हैं तो मैं आपको बता दूं कि इसमें से निकलता है 100 गोल्डन रूल्स english grammar के, जिसकी हेल्प से हम एरर detection और सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चन को करते हैं। तो अभी तक हम लोगों ने 23 रूल डिस्कस कर लिए, आज हम 24वां रूल डिस्कस करेंगे। और एक साथ 100 रूल्स हम डिस्कस नहीं कर सकते, इसलिए डेली के क्लास में मैं एक एक रूल को इंक्लूड करता हूँ। तो अभी वर्ब के रूल्स चल रहे हैं, ठीक है। तो क्या कह रहा है रूल कि when there is only one auxiliary, ठीक है, जब एक ही एक्सिलरी वर्ब हो लेकिन दो प्रिंसिपल वर्ब आ रहे हो तो उन दोनों में जो एक्सिलरी वर्ब लगेगा वो अलग-अलग भी लग सकते हैं और करेक्ट वे में आपको लगाना है करेक्टली कि क्या लग सकते हैं, ठीक है, अलग भी लग सकता है और सेम भी लग सकते हैं। तो आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा कि कौन से एक्सिलरी वर्ब वहाँ पे सही फिट बैठ रहा है, ठीक है। जैसे इनकरेक्ट सेंटेंस देख लो, 10 candidates have passed 1 failed, ठीक है, ये भी एक वर्ब है, पास्ड भी फेल्ड, तो इसके लिए एक्सिलरी वर्ब यहाँ पे हैव लग रहा है, लेकिन यहाँ पे 1 है तो इसके साथ क्या लगना चाहिए, सिंगुलर वाला लगना चाहिए। तो क्या होगा इसका correct, 10 candidates have passed 1 has failed, ठीक है। तो आपको एक्सिलरी वर्ब लगाने आना चाहिए कि कहाँ पे सही बैठेगा, ठीक है।
ये रूल्स ज़्यादा तो इम्पोर्टेंट नहीं है, आप मैं इसको मोस्ट इंपॉर्टेंट तो नहीं कह सकता, लेकिन अपकमिंग exam का क्या पता कि आपको इससे भी आ जाए क्वेश्चन, तो मैं इसलिए आपको डिस्कस कर दे रहा हूँ ताकि आपको कोई भी चीज़ें exam में ना छूटे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है कि हमारे पी वाई क्यू क्वेश्चंस होते हैं vocab के, जिनको हम डिस्कस करते हैं। तो सेवन दिसंबर के शिफ्ट थ्री को कल डिस्कस कर लिए थे, आज बारी है शिफ्ट फोर की। तो आपको दस सेकेंड मिलेंगे और आपको क्वेश्चन का आंसर करना पड़ेगा। तो आज का जो क्वेश्चन है फर्स्ट वो है आपको Antonyms बताना है, किसका, Antonyms का है, ठीक है। चार ऑप्शन मिले हैं, मेटावर्स, मेटोन, मेटोनिमी, सिम्फनी, सिनोनिम। चलिए इसी के साथ आपका टाइम अप हो चुका है, तो आप लोगों ने आंसर कर ही दिया होगा, बहुत ईजी है। तो Antonyms का Antonyms क्या होता है, Synonyms। Antonyms मतलब क्या होता है, इनवर्स बोल सकते हो, विलोम बोल सकते हो। Synonyms मतलब होता है समान अर्थ वाले शब्द, ठीक है। आपको हो सके तो मेटावर्स नहीं पता होगा, ठीक है। तो मेटावर्स एक थ्री डी वर्चुअल स्पेस होता है, आप इसको बोल सकते हो थ्री डी वर्चुअल स्पेस, ठीक है, जहां पे आप क्या करते हैं, ह्यूमन जो होते हैं एक्सपीरियंस कर सकते हो, वो सब चीजें एक्सपीरियंस कर सकते हो जो आप रियल लाइफ में नहीं कर पा रहे हो। तो ये एक वर्चुअल स्पेस है जहाँ पे आप अपनी लाइफ को उस तरह से एंजॉय कर सकते हो जैसे आप रियल लाइफ में नहीं कर सकते हो। मेटोनिम्स, मेटोनिम्स का क्या होगा, मेटोनिम्स मतलब होता है लक्षण अलंकार, ठीक है, इसको बोलते हैं लक्षण अलंकार, ठीक है। अलंकार जिसमें पदार्थ के, पदार्थ के लिए उसका लक्षण बताया जाए, ठीक है, कि कैसे पदार्थ वर्क करता है, ये सब चीज बताया जाता है, उसको बोलते हैं मेटोनिम्स, ठीक है। सिम्फनी आपको पता है, सिम्फनी मतलब होता है स्वर का मिलाप, ठीक है, सिम्फनी मतलब स्वर का मिलान। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको Synonyms बताना है फ्लॉट का, ठीक है। दस सेकेंड मिलेंगे, चार ऑप्शन है, मॉनिटर, रिवर, मॉक, डिवल्ज, ठीक है। बहुत ईजी है, आई होप आप लोग सभी सही सही आंसर कर दोगे, ठीक है। तो इसी के साथ टाइम अप हो गया और इसका जो सही Synonyms होगा, ठीक है, तो वो क्या हो जाएगा, मॉक। फ्लॉट का जो सही Synonyms होगा वो होगा मॉक। मॉक मतलब क्या होता है, उपहास करना, ठीक है, उपहास। उपहास मतलब क्या होता है, ठीक है, मजाक उड़ाना, आप इसको बोल सकते हो रेडिक्यूल, ठीक है, रेडिकल भी बोल सकते हो, और क्या बोल सकते हो, डेरिजन बोल सकते हो, डेरिजन, ठीक है, डेरिजन भी बोल सकते हो। मॉनिटर आपको पता है क्या होता है, निगरानी करना है। और एक मॉनिटर क्या होता है, लिजार्ड भी होता है, उसको भी मॉनिटर ही बोलते हैं, बड़ा लिजार्ड होता है उसको भी मॉनिटर बोलते हैं। और एक और मॉनिटर होता है जो आपके क्लास में स्कूल में होते थे, ठीक है। चलिए, रिवर का मतलब क्या होता है, रिवर मतलब होता है सम्मान, ठीक है, सम्मान, ठीक है, जो सम्मान देते हैं उसको बोलते हैं रिवर, इसको आप बोल सकते हो रिस्पेक्ट, ठीक है, और क्या बोल सकते हो, रिस्पेक्ट बोल सकते हो, एडमायर बोल सकते हो, ठीक है। मॉक इसी का फ्लॉट का सिनोनिम है। डिवल्ज मतलब क्या होता है, प्रकट होना, ठीक है, किसी का आप भेद खोल देते हो उसको डिवल्ज बोलते हैं। इसके लिए मैंने आपको एक क्या ईडियम्स बताया था, आपको उस ईडियम को कमेंट बॉक्स में बताना है वीडियो एंड होने के बाद, ठीक है। बिन्स से रिलेटेड कुछ ईडियम था, ठीक है, मैं आपको हिंट भी दे दिया हूँ, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपको सिनोनिम्स बताना ऑप्शंस का, ठीक है। चार ऑप्शन है, डर्टी, कलीग, सस्पेंडेड, प्रीजुडाइज, ठीक है। तो आप हेल्प ले सकते हो इस सेंटेंस का, मुझे नहीं लगता आपको जरूरत पड़ेगी इस सेंटेंस की, आप लोगों को पता होगा ये शब्द। तो इसी के साथ टाइम अप हो गया, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा डर्टी, ठीक है। ऑप्शंस मतलब ही होता है डर्टी, मतलब क्या होगा, डर्टी मतलब आपको पता है गंदा, आप इसको बोल सकते हो मेसी, और क्या बोल सकते हो, फिल्थी, ठीक है, ये भी होता है। कलीग आपको पता है सहकर्मी, जो आपका को वर्कर होता है उसी को कलीग बोलते हैं। सस्पेंडेड मतलब आपको पता है सस्पेंड करते हैं किसी को, क्या करते हैं, निलंबित करते हैं, ठीक है, प्रोहिबिट कर देते हैं। प्रीजुडाइस मतलब क्या होता है, पक्षपात, ठीक है, बायस बोल सकते हो इसको आप, ठीक है, पक्षपात कर रहा है मतलब बायस है, डिस्क्रिमिनेशन कर रहा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको Antonyms बताने इस वर्ड का, वर्ड कौन सा, इम्यून, ठीक है। चार ऑप्शन है, फ्रेजाइल, सेडेंटरी, ससेप्टेबल, सिक, ठीक है। आई होप आप लोग सही सही इसके Antonyms बता ही दिए होंगे, बहुत ही ईजी है आपके लिए, दस सेकंड काफी था, दो से चार सेकंड में आप लोगों ने आंसर दिया होगा, और आई होप कि सबका आंसर सही होगा। तो इम्यून मतलब होता है प्रतिरक्षा, इसको आप बोल सकते हो रेसिस्टेंट, रेसिस्टेंट, ठीक है, प्रतिरक्षक बोल सकते हो, रेसिस्टेंट, ठीक है। तो इसका जो Antonyms होगा वो क्या हो जाएगा, जल्दी जल्दी बताओ। इसका जो Antonyms होगा वो होगा ससेप्टेबल, ठीक है। फ्रेजाइल मतलब क्या होता है, फ्रेजाइल मतलब होता है नाजुक, ठीक है, डेलिकेट। सेडेंटरी क्या होता है, सेडेंटरी की बात कर ले तो मतलब होता है जो गतिहीन हो, ठीक है, बोल सकते हो स्टैटिक, और क्या बोल सकते हो, इनर्ट, ठीक है, और स्टैग्नेंट बोल सकते हो। ससेप्टेबल मतलब होता है भावुक, ठीक है, बोल सकते हो आप इसको, ठीक है। क्या हो जाएगा, सेंसिटिव, ठीक है। तो जो रेसिस्टेंट है और ये इसका अपोजिट हो जाएगा सेंसिटिव, ठीक है। सिक मतलब क्या होता है, बीमार, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट आपको वन वर्ड बताना है आप परफेक्शनिस्ट का, ठीक है। दस सेकेंड मिलेंगे। ऑप्शन है एम्बीडेक्स्ट्रस, ऑमनिसेंट, ऑप्टिमिस्ट और मेटिकुलस, ठीक है। अगर आपने प्रीवियस क्लास देखे होंगे तो आप सारे ऑप्शन एलिमिनेट करके इसको आंसर कर सकते हो, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा मेटिकुलस, ठीक है। परफेक्शनिस्ट है मतलब मेटिकुलस, ठीक है। मैंने ये सब चीजें जो ऊपर है वो प्रीवियस क्लास में डिस्कस कर रखी है, तो आपके लिए आसान होता अगर आपने प्रीवियस क्लास देखा होगा तो, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट आपको वन वर्ड बताना है इसके लिए, a ruler who has complete power, ठीक है। तो आपको कब से कब बताना है, जब हमारी क्लास ओवर हो जाएगी पाँच पच्चीस में, वो तब से लेके दस बजे तक सेम डे, ठीक है, दस पी एम तक करना है, ताकि मैं आपके कमेंट्स को इंक्लूड कर पाऊँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो तब तक के लिए बस इतना ही। आपको आज का क्लास कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो क्लास को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, अपने दोस्तों में शेयर कर दे जिन्हें vocab की क्लास चाहिए, ठीक है। कम समय में ज़्यादा चीज़ें चाहिए पढ़ना हो, जिसे vocab के साथ साथ english grammar के इंपॉर्टेंट रूल्स भी डिस्कस करने हैं, तो वैसे लोगों को आप जरूर से जरूर शेयर करें, ठीक है। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, कुछ नया लेके आऊँगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।